Honda ने रिसेंटली अभी एक सब कॉम्पैक्ट एसयूवी लॉन्च करी है बट अब लेके आ रहे हैं वो एक hybrid SUV Honda HR-V Honda HR-V पहले इंडियन मार्केट में बिकती थी बट हाई प्राइसिंग के कारण ये गाड़ी इंडियन मार्केट में बंद हो गई बट अब प्राइसिंग थोड़ी सी कम करके आ रही है। इस गाड़ी के मेजर फीचर्स रहेंगे इसका स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, साथ ही साथ इस गाड़ी का aggressive look, all wheel drive का ऑप्शन, और ये गाड़ी डायरेक्ट राइवल करेगी महिंद्रा XUV seven double O से और टाटा हैरियर जैसी गाड़ियों से। इस गाड़ी की एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की बात करी जाए तो ये गाड़ी जून टू जुलाई 2024 तक इंडियन मार्केट में आ सकती है, क्योंकि कई बार इंडियन रोड पर स्पॉट भी करी गई है। वहीं इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात करी जाए तो तकरीबन 14 लाख रुपीस से ये गाड़ी स्टार्ट होगी और 20 लाख रुपीस तक इस गाड़ी के टॉप एंड मॉडल जाने के चांसेस रहेंगे। आप टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधे चलते हैं इस गाड़ी के लुक प्रोफाइल के बारे में। ये गाड़ी सेम प्लेटफॉर्म पे आ रही है जिसपे आपकी होंडा की न्यू सिटी फेसलिफ्ट आती है। इस गाड़ी के लुक प्रोफाइल की बात करी जाए तो गाड़ी का फ्रंट लुक काफ़ी ज़्यादा डोमिनेटिंग प्रोफाइल में रखा गया है, जिसमें आपको क्रोम ग्रिल देखने मिल रही है। फ्रंट में जो इस होंडा का बैज रहेगा वो एक ब्लू कलर में होगा, क्योंकि ये एक हाइब्रिड गाड़ी है। फ्रंट में आपको देखने मिलेगा एक chrome plating with matrix style headlamp के ऑप्शन। फ्रंट ग्रिल में आपको देखने मिलेगा एडास का रेडार, और साथ ही साथ इस गाड़ी में एक स्पेशल आर एस वेरिएंट भी आएगा जो कि थोड़ा सा ज्यादा पावरफुल रहने वाला है। वहीं अगर अपन चले इस गाड़ी की साइड प्रोफाइलिंग की तरफ तो साइड प्रोफाइलिंग में आपको नजर आएगा सर्कुलर व्हील आर्चेस इस गाड़ी में देखने मिलेंगे, जिसमें 18 इंच के डायमंड कटेड अलॉय व्हील्स देखने मिलेंगे जो कि फुल्ली ब्लैक्ड आउट रखे गए हैं। ऊपर की तरफ बढ़िया रूफ रेल्स का ऑप्शन देखने मिल जाएगा और पैनारोमिक सनरूफ भी देखने मिलेगा। बैक साइड की तरफ चलें तो बैक साइड पे आपको हल्का सा कर्व नजर आ रहा है। ऊपर की तरफ शार्क फिन एंटीना देखने मिल रहा है। नीचे की तरफ आपको एक बफ्ड अप बम्पर सिल्वर एक्सेंट के साथ देखने मिल रहा है। वहीं इस गाड़ी में आपको एक स्ट्रिप एलईडी लाइटिंग देखने मिल रही है जो कि आपके मैट्रिक्स स्टाइल हेडलैम्प से कनेक्टेड है। ऑल ओवर इस गाड़ी का लुक काफी ज्यादा शानदार आ रहा है। वहीं इस गाड़ी के कलर ऑप्शंस की बात करी जाए तो ये गाड़ी तकरीबन सेवन कलर ऑप्शंस में आएगी, जिसपे आपका डुअल टोन, मोनोटोन सारे ही ऑप्शन रहने वाले हैं। अब चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर फॉर्मेट की तरफ। गाड़ी का इंटीरियर भी काफी ज्यादा शानदार आने वाला है, जैसे कि आपको देखने मिलेगा एक 10 इंच का floating infotainment system with Apple CarPlay and Android Auto. एक फुल्ली डिजिटल देखने मिलेगा instrument cluster with three spoke steering wheel with steering mounted control. वही इस गाड़ी के इंटीरियर कलर फॉर्मेट्स की बात करूं तो ये गाड़ी आपको एक बेज कलर के फॉर्मेट में और एक ब्लैक आउट कलर फॉर्मेट में देखने मिलेगी। पुश बटन स्टार्ट का ऑप्शन देखने मिलेगा on a top end model. वहीं इस गाड़ी में वेंटिलेटेड सीट्स जैसे ऑप्शन भी नजर आएंगे। Automatic climate control, inbuilt air purifier देखने मिलेगा और साथ ही साथ इस गाड़ी में जो बैक साइड रहेगा ना उस पर आपको देखने मिल जाएंगी शानदार हेडरूम और लेग रूम। ऑल ओवर इस गाड़ी का इंटीरियर काफी ज्यादा शानदार आ रहा है। पैनारोमिक सनरूफ के ऑप्शन भी देखने मिल रहा है, wireless charging port, C type charging port और यूएसबी चार्जिंग पोर्ट जैसे भी सारे स्ट्रॉन्ग एस्पेक्ट्स देखने मिल रहे हैं, जिससे पता चलता है ये गाड़ी एक अच्छे लेवल पे आएगी। पर्सनली जो मुझे इस गाड़ी के इंटीरियर में ज्यादा पसंद आता है वो इस गाड़ी का रोमी लुक, क्योंकि गाड़ी काफी ज्यादा बड़ी है और इसके साथ एक बढ़िया इंफोटेनमेंट सिस्टम भी मिल रहा है। अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन फॉर्मेट के बारे में। इस गाड़ी में आपको पहली बार दो इंजन ऑप्शन देखने मिलेंगे। पहला रहेगा आपको एक नॉर्मल बी एस सिक्स मॉडल का 1.5 लीटर Arkansas cycle D O H i VTEC petrol engine जो कि 119 bhp की पावर बनाएगा। बट इसके साथ देखने मिलेगा आपको एक बी एस सिक्स मॉडल का 1.5 litre strong hybrid petrol engine with two EV motors जो कि लिथियम आयन बैटरी पैक के साथ ही आ रही हैं। इस गाड़ी की पावर प्रोफ़ाइल की बात करी जाए तो ये वाला आपको इंजन तकरीबन 160 bhp की पावर ला के देगा। इतनी पावर को संभालने के लिए इस गाड़ी में आपको ट्रांसमिशन पेयरिंग में देखने मिलेगा एक six speed manual gear box और एक six speed automatic gear box, एक सीवीटी गियर बॉक्स जो इस गाड़ी में देखने आपको मिल जाएगा। वही इस गाड़ी में जो सबसे ज़्यादा मुझे पसंद आएगा वो है इस गाड़ी का एवरेज। एक हाइब्रिड इंजन होने के कारण ये गाड़ी आपको आराम से 24 टू 26 के का बीच का एवरेज ला के दे रही है, जिससे ये गाड़ी साइज़ में बड़ी भी हो जाती है, एक पावरफुल इंजन भी मिल जाता है और अच्छा एवरेज भी देती है। लिस्ट में नेक्स्ट चीज़ हो जाती है इस गाड़ी की सेफ्टी। पहली बात, ये गाड़ी आने वाली है होंडा की तरफ़ से। होंडा अपनी सेफ्टी के लिए हमेशा से मशहूर रहा है और ऊपर से रिलायबिलिटी के लिए भी। ये आ रही है होंडा सिटी के ऊपर, जिसको ऑलरेडी फाइव स्टार की एनकैप रेटिंग देखने मिल चुकी है। अब फाइव स्टार की एनकैप रेटिंग के साथ एक और चीज़ आपको देखने मिलेगी, जो है 360 डिग्री कैमरा। 360 डिग्री कैमरा होने के कारण ये गाड़ी में आपको चलाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी, क्योंकि आप इस गाड़ी को कहीं भी लेके जा सकते हैं। और साथ में देखने मिलेगा एडास, जो कि है एडवांस ड्राइविंग असिस्टेंट सिस्टम, जो आपको और आपकी फैमिली को इन केस ऑफ़ एक्सीडेंट बचाएगा। तो ये सारी बातें हो गई कि आपको ये गाड़ी क्यों लेनी चाहिए। ये गाड़ी एक अच्छे शानदार पावर प्रोफ़ाइल में आती है, साथ ही साथ इस गाड़ी का लुक देखा जाए तो वो और भी ज़्यादा डोमिनेटिंग रखा गया है। इंटीरियर में आपको सारे वो चीज़ें देखने मिल जाती हैं जो कि एक अच्छी गाड़ी में होने चाहिए, और सेफ्टी के लिए आपको देखने मिलता है एडास और 360 डिग्री कैमरा। जब आपके पास ये सारी चीज़ें हैं तो डिसएडवांटेज कहाँ है? डिसएडवांटेज है इस गाड़ी का लॉन्च। ये गाड़ी देखा जाए तो बोला गया है जून टू जुलाई 2024 तक आएगी। अगर ये गाड़ी डिले होती है तो काफ़ी ज़्यादा डैमेज भी हो सकता है।